नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Bssc का प्रैक्टिस सेट। और दोस्तों आपको पता है कि एडुटेरिया का जो है आपका सेट समाप्त हो गया है, जो कि पंद्रह प्रैक्टिस सेट था। अभी देखिए आज हम कंप्लीट जो आपका कंटिन्यू प्लस कंप्लीट भी करने वाले हैं आपका Bssc का जो आपका Platform का प्रैक्टिस सेट आप यहाँ पे देख सकते हैं। चौबीस प्रैक्टिस सेट आपका यहाँ पे दिया हुआ है इस किताब में, ठीक है। इसमें आप देखेंगे दोस्तों सेटों की संख्या आज हम देख लेते हैं कौन सा हमारा सेट होने वाला है। देखिए हमारा जो सेट होने वाला है सेट नंबर सोलह होने वाला है, ठीक है। इसके पहले का देखिए हमारा पंद्रह प्रैक्टिस सेट अपलोड हो गया है, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। इसमें आपका पूरा चौबीस प्रैक्टिस सेट दिया गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला हमारा क्वेश्चन क्या है देखेंगे। देखिए पहला प्रश्न बोला कि नगरपालिका से अभिप्राय भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है? देखिए इसका अनुच्छेद आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस त से लेकर के दो सौ तिरालीस य छः है ना। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो पहले का हमारा जो है ए सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, बोला है कि नाइबडिया है ना, नाइबडिया निम्नलिखित में से किस भारतीय सीमावर्ती देश की राजधानी है? तो ये आपको देखने को मिलता है म्यांमार का। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए भारत सरकार अधिनियम 1935 के अनुसार बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। म्यांमार को स्वर्ण पैगोडा का देश भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बर्मा को किस अधिनियम द्वारा जो है भारत से अलग किया गया था? देखिए बर्मा को दोस्तों अभी मैंने आपको बताया है, इसका सही आंसर आप देखेंगे तो अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर आपका जो है तीसरे का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में ब्रिटिश भारत से बर्मा प्रांत को जो है अलग किया था। उत्तर से दक्षिण की ओर हिमालय की निम्न श्रेणियों का सही क्रम बताइए। चार दिया गया है, जैसे लद्दाख है, जास्कर है, कारो काराकोरम है, पीर पंजाल है। तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा। पहले हमारा जो है काराकोरम, फिर आपका लद्दाख, फिर आपका जास्कर और चौथा पे हमारा जो है पीर पंजाल आता है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? देखिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन की बात कर लेते हैं तो इसका सही आंसर हो जाएगा पिंगली वेंकैया। ऑप्शन नंबर हमारा जो है पांचवें का डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए मैडम भिकाजी की बात करते हैं। मैडम भिकाजी कामा ने वर्ष 1907 में वर्ष 1907 में पहली बार झंडा का डिजाइन जो है तैयार कर स्टुअर्ट गार्ड में जो है समाजवादी सम्मेलन में फहराया था। विश्व का विख्यात जो कि तेल शोधक कारखाना अबदान कहाँ पर है? अबदान जो है कहाँ पर स्थित है? तो यह आपको देखने को मिलता है ईरान में। कहाँ पे दोस्तों? ईरान में जो है आपको देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना निजी क्षेत्र का जामनगर में पीएल यानी रिलायंस पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड का है, ठीक है।
हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से लिया गया है? कौन से देश के संविधान से लिया गया है? तो देखिए ये आपको हो जाएगा यूएसए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यूएसए। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी सही होगा। भारत का संविधान किस तिथि को जो है स्वीकार किया गया था? कौन सी तिथि को स्वीकार किया गया था? तो देखिए इसका वो हो जाएगा आपका 26 नवंबर वर्ष उन्नीस सौ उनचास होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। देखिए 26 जनवरी 1950 को इसे जो है लागू किया गया था, ठीक है, लेकिन स्वीकार की बात करते हैं तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास जो है सही उत्तर होगा। भारत में प्रधानमंत्री अब तक पहले पद, अब तक अपने पद पर रहता है जब तक उसे प्राप्त है, जब तक उसे प्राप्त है तो लोकसभा का विश्वास है ना। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे जो है टेन का सी सही आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद पचहत्तर की बात करते हैं, सेवेंटी फाइव जो आपका आर्टिकल है इसके आधार पर प्रधानमंत्री लोकसभा के बहुमत दल का नेता होता है। किस संविधान संशोधन द्वारा जो है पंचायती राज व्यवस्था संस्थाओं के संवैधानिक दर्जा जो है प्रदान किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा तिहत्तरवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रचना जो है महात्मा गांधी के साथ संबंधित नहीं है? महात्मा गांधी के साथ जो है संबंधित नहीं है तो द द होली फैमिली ये आपका नहीं है, द होली फैमिली जो है नहीं है। बाकी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ सही है, हरिजन सही है और हिंद स्वराज हमारा सही दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक या फिर पुस्तकें श्री मुल्क राज आनंद की लिखी हुई है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो उपरोक्त सब सभी हमारा हो जाएगा, जिसमें से आपका कुली है, उसके बाद द बॉर्डर ट्रेड यूनियन है और two leaves and a bird. तो आंसर आप देखेंगे तीनों हमारा सही हो जाएगा। अगला कि सेज का पूरा नाम क्या है या फिर पूरा रूप क्या है सेज का? देखिए इसका आप पूरा रूप देखेंगे तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन इसका जो है फुल फॉर्म होता है, ठीक है, सेज का, ठीक है। वही बात कर लेते हैं दोस्तों, आज जैसे देखेंगे तो वैट का पूरा नाम क्या होता है? तो वैल्यू एडेड टैक्स होगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। सार्क का पूरा रूप क्या है? देखिए सार्क का पूरा रूप पूछ रहा है तो इसका आंसर आप देखेंगे पंद्रह का तो ऑप्शन नंबर बी होगा, South Asian Association for Regional Cooperation, है ना। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो पंद्रह का हमारा यहाँ पे बी सही होगा। देखिए सार्क का स्थापना हुआ कब था? तो आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में हुआ है और ढाका में हुआ था, ठीक है। तो इस पॉइंट को आपको अच्छे से याद रखना है। सार्क में टोटल आठ देश सदस्य होते हैं, जिसमें से आपका भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो काठमांडू में है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि मानचित्र में पर्वत और पठार, सॉरी पर्वत और पहाड़ की दर्शाया जाता है, यानी पर्वत और पठार को दर्शाया जाता है मानचित्र में। देखिए ये आपको हो जाएगा लाल रंग से दर्शाते हैं, ऑप्शन नंबर जो है सोलह का ए सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और जो ब्लू रंग होता है वो नदी होता है, समुद्र होता है, और जो पीला रंग होता है वो आपका ऊंचा स्थान यानी पठार होता है, और जो हरा स्थान होता है उसको हम कहते हैं मैदान, ठीक है।
सिल्क यानी रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? सबसे बड़ा उत्पादक देश आप देखेंगे तो ये आपका चीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। रेशम का सबसे बड़ा निर्यातक देश आपका चीन है और रेशम उत्पादन में दूसरा स्थान किसका है? तो भारत का है। कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था? जब कारगिल का युद्ध हुआ था तो उस टाइम प्रधानमंत्री कौन था? कारगिल के युद्ध अगर बात करते हैं तो आपका वर्ष 1999 में हुआ था, ठीक है। और उस टाइम जो प्रधानमंत्री था आपका नवाज शरीफ था। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो 18 का हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों आप सभी को पता ही है कि टेलीग्राम पे जो है बीएसएससी का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे करवाया जाता है सुबह सात बजे। अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट लगाना है तो ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है BSSC inter level लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको जानकारी पूरा मिल जाएगा। बोला कि जंप बॉल शब्द निम्नलिखित में से किससे जो है आपका संबंधित है, किससे आपका संबंध रखता है? तो ये आपको हो जाएगा बास्केटबॉल। क्या होगा? बास्केटबॉल, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। कभी कभी पूछा जाता है कि बास्केटबॉल में जो प्रत्येक पक्ष होता है उसमें कितने खिलाड़ी होते हैं, तो पाँच पाँच खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। उस अमेरिकी नागरिक आंदोलन कार्यकर्ता का नाम क्या है जिन्होंने प्रसिद्ध भाषण यानी I have a dream दिया था? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो Martin Luther King junior, option number आप देखेंगे तो 20 का हमारा बी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी आकृति जो है भूमिगत जल से बनी है? कौन सी आकृति है जो हमारा भूमिगत जल से बना हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कास्ट वीडो हो जाएगा, कास्ट वीडो है ना, तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। पौधों में मुख्य या प्राथमिक पोषक तत्व होते हैं, तो ये हो जाएगा आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटास। नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटास, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। एस्किमो के घर बने होते हैं किसके? देखिए जो एस्किमो का घर बना होता है वो आपका बर्फ का बना होता है। किसका बना होता है? तो बर्फ का बना होता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। दिल्ली से पहले भारत की राजधानी थी। दिल्ली के पहले भारत की राजधानी आप देखेंगे तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा कलकत्ता, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा। देखिए वर्ष 1911 में जॉर्ज पंचम के सम्मान में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, जिसमें राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने का निर्णय जो है लिया गया था। वर्ष 1912 से आपका लागू हुआ है। आगे हमारा है कि राष्ट्रपति लोकसभा के सदस्यों में निम्न को प्रति प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता था। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो एंग्लो इंडियन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा जो है 25 का ए सही आंसर हो जाएगा, एंग्लो इंडियन। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे हमारा क्या है, बोला कि लाल त्रिकोण का संबंध जो है किससे है। देखिए लाल त्रिकोण का संबंध आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा परिवार कल्याण से है। किससे है? परिवार कल्याण से है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। अभी आप देखेंगे तो एक रेड क्रॉस भी दिया गया है, तो डॉक्टर सहायता एवं अस्पताल से संबंधित हमारा हो जाएगा, ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। एक हमारा आता है लाल झंडा, तो क्रांति का प्रतीक माना जाता है लाल झंडा।
अगला है कंटूर रेखा दर्शाती है किसको? देखिए कंटूर रेखा आप देखेंगे तो समुद्र तल से समान ऊंचाई एवं आकार वाले स्थानों को दर्शाता है। ऑप्शन नंबर जो है 27 का हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। आइसोबार समान दाब वाले स्थानों को मिलाने वाला रेखा होता है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? सभी को पता है कर्क रेखा जो है हमारा आठ राज्यों से होकर गुजरता है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। देखिए राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम। अगर जिसको ट्रिक याद है आठों राज्य याद करने का वो कमेंट करेगा, मैं उसको पिन कर दूंगा ताकि और भी लोग देख पाएंगे। ए लाइफ पुस्तक के लेखक रचयिता कौन है? ए लाइफ पुस्तक के रचयिता कौन है? तो इस, हे, आ, इसका आंसर आप देखेंगे तो Laslima, Laslima Nasreen, option number A होगा। कावेरी नदी बहती है कहाँ में? देखिए कावेरी नदी आप देखेंगे तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा दक्षिण भारत में, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे तीस का बी होगा। कावेरी नदी, कावेरी नदी जो है कर्नाटक के ब्रह्मगिरी से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा जारी वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार पश्चिम बंगाल के बाद दूसरा सर्वाधिक मैंग्रोव वन किस राज्य के तटवर्ती इलाकों में जो है पाए जाते हैं? इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। घाना पक्षी अभ्यारण्य जो है किस राज्य में है? घाना पक्षी अभ्यारण्य ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो ये आपको राजस्थान में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है बत्तीस का हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा है, बोला कि दल बदल विरोधी कानून पारित हुआ था कब? देखिए दल बदल आप देखेंगे दोस्तों तो ये आपका जो पारित हुआ था वर्ष उन्नीस सौ पचासी में पारित हुआ था। ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। ये आपका दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। उज्जैन किस नदी किनारे स्थित है? देखिए उज्जैन ये आपको देखने को मिलता है सिप्रा नदी। ठीक है, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा। एक आपका आता है दोस्तों कि नासिक शहर जो है कौन सी नदी के किनारे है? तो नासिक शहर जो है गोदावरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गोदावरी। एक हमारा होता है तिरु, तिरुचिरापल्ली, ये आपका कावेरी हो जाएगा। और जैसे अभी देखेंगे तो जो आपका अयोध्या है, अयोध्या ये आपका जैसे सरयू आपका अयोध्या, अयोध्या जो है आपका शहर सरयू नदी किनारे स्थित है। चलिए नेक्स्ट हमारा देखेंगे कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? जो आपका कथकली है ये आपको देखने को मिलता है दोस्तों पैंतीस का आप देखेंगे तो केरल हो जाएगा। क्या होगा? केरल। वही बात कर लेते हैं, जैसे देखेंगे आंध्र प्रदेश का आपका कुचिपुड़ी हो जाएगा, असम का देखेंगे तो बिहू हो जाएगा और तमिलनाडु का देखेंगे आप तो भारतनाट्यम हो जाएगा। एक हमारा कथक होता है, कथक, ओनली कथक, ठीक है, वो आपका उत्तर प्रदेश का है। निम्नलिखित में से कौन दो राज्यों की राजधानी है? दो राज्यों की राजधानी आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा चंडीगढ़। क्या होगा? चंडीगढ़, जिसमें आप देखेंगे तो हरियाणा का भी होता है और पंजाब का भी होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा।
मेगास्थनीज राजदूत था कहाँ का? जो मेगास्थनीज था ये आपका सेल्यूकस का था। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सैंतीस का ए होगा। जिन्होंने इंडिया नामक इंडिका है ना, इंडिका नामक है ना, इंडिका नामक जो है पुस्तक लिखा है मेगास्थनीज के द्वारा। भारत की कुल समुद्री सीमा लंबी है, तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो पचहत्तर सौ किलोमीटर हो जाएगा, साढ़े सात यानी सात हज़ार पाँच सौ किलोमीटर। बुद्ध के बचपन का नाम क्या है? देखिए बुद्ध के बचपन का नाम आप सभी को पता ही होगा, सिद्धार्थ था, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा। और महावीर के बचपन का नाम क्या था बताइएगा, तो उनके बचपन का नाम था वर्धमान। क्या था? वर्धमान। और गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? तो ऑप्शन में देखिए दिया नहीं है, लेकिन नाम याद रखिएगा राहुल नाम था। क्या था? राहुल। हिमालय की सबसे उत्तरी पर्वत श्रेणियों को कहते हैं क्या? तो उसको हम क्या कहते हैं? तो देखिए ये आपका हो जाएगा हिमाद्री कहते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा युग्म जो है गलत है, यानी तिथि दिया गया है और एक तरफ हमारा जो है दिवस दिया गया है। जैसे चार दिसंबर देखेंगे तो विश्व प्राकृतिक दिवस, यही हमारा जो है गलत आंसर हो जाएगा। देखिए चार दिसंबर को प्राकृतिक नौसेना दिवस के रूप में मनाते हैं। बाकी एक जुलाई को जो है डॉक्टर दिवस, तेईस जनवरी को जो है नेताजी नेताजी जयंती और सोलह नवंबर की बात करते हैं तो राष्ट्रीय प्रेस दिवस जो है हमारा सही है। भारत की सबसे भीतरी परत कहलाता है क्या? जो सबसे भीतरी परत कहलाता है वो आपका क्रोड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे जो है बयालीस का सी सही हो जाएगा। पृथ्वी के भू क्षेत्रफल व जल क्षेत्रफल का अनुपात जो है तो है आपका तीन अनुपात सात होता है। मदर ऑफ इंडियन रेवोल्यूशन किसे कहा जाता है, किसे कहते हैं बताइएगा? तो ये कहते हैं मैडम कामा को। किसको? मैडम कामा को। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है कि क्षोभ मंडल की सघनता कब बढ़ जाती है? क्षोभ मंडल की सघनता की बात कर लेते हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शीत ऋतु में। क्या होगा? शीत ऋतु में। ऑप्शन नंबर हमारा बी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि साइलॉक नामक पात्र विलियम शेक्सपियर की किस रचना पर रचना का पात्र है? चलिए बताइएगा। तो ये हो जाएगा मर्चेंट ऑफ नेविस, सॉरी माफ कीजिएगा, मर्चेंट ऑफ वेनिस लिखा गया है। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे देखेंगे पैंतालीस का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए मर्चेंट ऑफ वेनिस का जो प्रकाशन है आपका वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से लेकर संतानवे में हुआ था। मई दो हज़ार तेईस में संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है किसे मिला है? संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार आप देखेंगे दामोदर मोजो को मिला है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है छियालीस का बी होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या होगा? तो बी हो जाएगा। अगर दो हज़ार बाईस की बात करते हैं किसको मिला है बताइएगा, तो दामोदर मोजो को भी दिया गया संतावनवां, यहाँ पे दो हज़ार तेईस लिखा गया है। चलिए देख लेते हैं विश्व में सर्वप्रथम किस देश ने हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ट्रेन जो है शुरू किया है?
इसका सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। अगला प्रश्न है कि फोबोस किस ग्रह का निकटतम और सबसे बड़ा चंद्रमा है? सबसे बड़ा चंद्रमा है तो यह हो जाएगा मंगल है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मंगल ग्रह के दो चंद्रमा फोबोस और डीमोस हैं। इसरो द्वारा भारत का पहला ध्रुवीय मिशन का नाम क्या रखा गया है? देखिए ध्रुवीय मिशन का नाम आप देखेंगे तो ये आपका एक्स प्रो यानी एक्स पो सेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए आगे हमारा प्रश्न है कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के तहत मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित श्री शरद कुमार अचन शरद कुमार अचंत किस खेल से संबंधित है? तो ये आपको देखने को मिलता है टेबल टेनिस। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी होगा। पारिस्थितिकीय तंत्र में उच्चतम पोषक पोषक तत्व जो है किसे होता है या कि, किसे प्राप्त होता है, किससे? तो देखिए इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा अपघटक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है इक्यावन का हमारा सी सही उत्तर होगा। घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित है? आंसर क्या होगा? तो दाब विद्युत प्रभाव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? प्रयुक्त होने वाली गैस की बात करते हैं तो ये आपका नियॉन होगा। क्या होगा? नियॉन। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है? तो ऑक्सीजन की पूर्ति की बात कर लेते हैं तो ये आपका लाल रक्त कोशिकाओं में हो जाएगा। ला, लाल रक्त कोशिकाओं से। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप जाएंगे तो हमारा बी सही होगा। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य जो है शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना होता है। जिसका जो है कार्यकाल डब्ल्यूबीसी कितना होता है कमेंट कीजिएगा आप सभी लोग। बोला कि सोरा जो बारूद बनाने के काम में आता है इसका रासायनिक नाम क्या है? देखिए इसका रासायनिक नाम आप देखेंगे तो पोटेशियम नाइट्रेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही होगा। एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर होती है। यदि वस्तु को लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया हो तो प्रतिबिंब की दूरी जो है ज्ञात कीजिए। चलिए बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर देखेंगे तो माइनस दस सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी होगा। वर्षा की बूंदें गोल होने का कारण क्या है? वर्षा की बूंदें गोल होने का कारण क्या है? तो देखिए आपको हो जाएगा जल का पृष्ठ तनाव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर होगा। इसलिए वर्षा की बूंदें जो है पृष्ठ तनाव कारण जो है गोल होती हैं। किसी पिंड का वेग दो गुना होने पर उसकी गतिज ऊर्जा क्या होती है? उसकी गतिज ऊर्जा की बात करती है तो चार गुना हो जाएगी। क्या हो जाएगी? चार गुना हो जाएगी। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा। शराब की अत्यधिक उपभोग से क्षति होती है। शराब की अत्यधिक उपभोग से क्षति होता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा यकृत की। क्या होगा? यकृत की। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो 59 का हमारा ए सही होगा। शैलों तथा खनिजों में सर, सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व हमारा कौन सा है? देखिए सर्वाधिक मात्रा में आप देखेंगे तो जो हमारा तत्व देखने को मिलता है वो आपका कार्बन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? तो कार्बन। ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
M N O two plus H M N O two plus four H C L, उसके बाद M N C L two H two O C L two की दी गई अभिक्रिया उदाहरण है किसका? देखिए ये आपका उदाहरण पूछ रहा है तो ये आपको हो जाएगा रेड रेडॉक्स का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? रेडॉक्स का। दही का जमना कौन सी प्रक्रिया होती है, फिर कौन सा प्रक्रिया है दही का जमना? देखिए रासायनिक प्रतिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे जो है बासठ का ए सही होगा। सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड की अधिक अभिक्रिया में बनने वाला सफ़ेद अवक्षेप क्या होता है? सफ़ेद अवक्षेप पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा बेरियम सल्फेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। आधुनिक आवर्त सारणी में अंतिम उपधातु है, अंतिम उपधातु है तो देखिए ये आपको हो जाएगा पोलोनियम। क्या होगा? पोलोनियम जो है इसका सही आंसर होगा। यदि अम्ल की प्रतिक्रिया जिंक के टुकड़े से कराई जाए तो कौन सी गैस जो है निकलती है? तो कौन सी गैस निकलती है? तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन होगा। क्या होगा? Hydrogen, option number A. ध्वनि तरंगों की गति 700 एम एन के पावर एम एस के पावर माइनस वन, ध्वनि तरंग के 60 यानी सेवन किलोमीटर की यात्रा करने में कितना समय लगेगा? सात किलोमीटर। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर कौन सा है, तो छाछठ नंबर है ना, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा दस सेकेंड। अगला है कि मीथेन गैस बनती है, जो आपका मीथेन गैस बनता है सोडियम एसीटेट को आ, सोडा लाइम के साथ जो है गर्म करने पर, ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। हीरा और ग्रेफाइट में मुख्य अंतर है। देखिए हीरा और ग्रेफाइट में आप देखेंगे तो चतुष्फलीय संरचना एवं लिखा गया षष्ठकोणीय संरचना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। शुष्क सेल में जिंक की तरह यानी जिंक की सतह पर होती है, जिंक की सतह पर होती है, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ऋणात्मक। क्या होगा दोस्तों? ऋणात्मक जो है इसका सही उत्तर होगा। आदर्श गैस नियम के अनुसार गैस का ग्राफ सॉरी गैस का ग्राम अणुक आयतन कितना होता है? तो ये आपका हो जाएगा बाईस दशमलव चार एल हो जाएगा। मानव में कौन सा रक्त ग्रुप जो है प्रायः अधिक मात्रा में होता है? तो सबसे अधिक मात्रा में आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा B positive, option number B. किशोरों को प्रतिदिन औसत मात्रा वाले कितने संतुलित आहार जो है देने चाहिए? तो यहाँ पे देखिए देना लिखा गया है, तो इसका आंसर देखेंगे बहत्तर का तो हमारा हो जाएगा तीन। Synthetic fibre, synthetic rubber, plastic, dye stuff, drugs और फार्म फार्मास्यूटिकल्स के निर्माण के लिए किसका जो है उपयोग किया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा आ, लिखा गया है पेट्रो रसायन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कुछ बहुकोशिकीय बहुकोशिकीय सजीव में जैसे राइजोप्स राइजोपस मशरूम और कुछ जीवाणु जो कि एस्परजिल्स इत्यादि का प्रजनन इस प्रकार होता है।
इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका जीवाणु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। आगे हमारा है बोला कि साइक्लोस्टोमेटा जबड़े रहित डैश है, डैश होते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा कशेरुकी यानी वर्टिब्रा हो जाएगा, वर्टिब्रा। तो दोस्तों यहीं पर हमारा जो है सेट समाप्त होता है। इसके बाद देखेंगे तो आपको मैथ का क्वेश्चन मिलेगा, रीजनिंग का क्वेश्चन मिलेगा। तो ये सब आप क्वेश्चन लगाएंगे तभी आपका 150 क्वेश्चन जो है तैयार होगा। तो आप लोगों ने कितना प्रश्न बनाया है gk जीएस में कमेंट कीजिएगा और टेलीग्राम से ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ से आप जो है सेट बना सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद।